महायाजक जिसने प्रायश्रिक के दिन अर्पन चड़ाया लेव यवस्था अधियाई 16 वचन 1 से 34 जब हारुम के दूपुत्र यहोवा के सामने समीब जाकर मर गए उसके बाद यहोवा ने मुसा से बाते की और यहोवा ने मुसा से कहा अपने भाई हारुम से कहे कि संदुक के ऊपर के प्रायश्रित वाले ढखने के आगे बीच वाले परदे के अंदर पवित्र स्थान में हर समय न प्रवेश करे नहीं तो मर जाएगा क्योंकि मैं प्रायश्रित वाले ढटने के उपर बादल में दिखाई दूंगा जब हारुन पवित्र स्थान में प्रविस करे तब इस रिती से प्रविस करे अर्थात पाप बली के लिए एक बच्डे को और होम बली के लिए एक मेडे को लेकर आए वह सनी के कपड़े का पवित्र अंगर खा और अपने तन पर सनी के कपड़े की जांगिया पहिने हुए और सनी के कपड़े का तटी बंद और सनी के कपड़े की पगड़ी भी बांदे हुए प्रविस करे ये पवित्र वस्त्र है और वहां जलके स्नान करके इन्हें पहने फिर वहां इसराइलियों की मंडली के पास से पाप बली के लिए दो बकरे और होम बली के लिए एक और में ढाले और हारुन उस पापबली के बच्ड़े को जो उसी के लिए होगा, चड़ा कर अपने और अपने घराने के लिए प्रायस्टित करे और उन दिनों बकरों को लेकर मिलाप वाले तम्भु के द्वार पर यहोवा के सामने खड़ा करे और हारुन दोनों बकरों पर चिथिया डाले एक चिथिया यहवा के लिए और दूसरी अजाजेल के लिए हो और जिस बकरे पर यहवा के नाम की चिथि निकले उसको हारुन पाप बली के लिए चड़ाए परंतु जिस बकरे पर अजाजेल के लिए चिठी निकले वहां यहवा के सामने जीवित खड़ा किया जाए कि उससे प्रायश्रित किया जाए और वहां अजाजेल के लिए जंगल में छोड़ा जाए हारुट उस पाप बली के बच्डे को जो उसी के लिए होगा सेमिप ले आए और उसको बलिदान करके अपने और अपने घराने के लिए प्रायश्रित करे और जो वेदी यहवा के सन्मुक है उस पर के जलती हुए कोईलों से भरे हुए धुपदान को लेकर और अपनी दोनों मुठियों को कुटे हुए सुगंदिक जूप से भर कर बीच वाले पर्दे के भीतर ले आकर उस दूप को यहवा के सन्मुक आग में डाले जिससे दूप का धुवा साक्षी पत्र के उपर के प्रायश्रित के धकने के उपर छा जाए नई तो वह मर जाएगा तब वह बच्ड़े के लहू में से कुछ लेकर पुरुव की और प्रायश्रित के धकने के उपर अपनी उंगली से छिड़के और फिर उस लहू में से कुछ उंगली के द्वारा उस धकने के सामने भी साथ बार छिड़कते फिर वह उस पाप बली के बक्रे को जो साधारन जनता के लिए होगा बलिदान करके उसके लहू को बीच वाले परदे के भीतर ले आए और जिस प्रकार बचड़े के लहू से उसने किया था ठीक वैसा ही वह बक्रे के लहू से भी करे अर्थात उसको प्रायश्रित के ढटने के उपर और उसके सामने छिड़के और वह इसरायलियों की भाती-भाती की अशुदता और अप्राधो और उनके सब पापो के कारण पवित्रस्थान के लिए प्रायश्रित करे और मिलाव पवला तंबू जो उनके संग उनकी भाती-भाती की अशुतुता के लिए बिच रहता है उसके लिए भी वह वैसा ही करे जब हारुन प्रायश्रिक करने के लिए पवित्रस्थान में प्रविस करे तब से जब तक वह अपने और अपने घराने और इसराइल की सारी मंडिली के लिए प्रायश्रिक करके बहार न निकले तब तक कोई मनुश्य मिलाव पॉले तंबू में न रहे फिर वह निकल कर उस वेदी के पास जो यहवा के सामने है जाए और उसके लिए प्रायश्टिक करे अर्थात बच्छडे के लहू और बकरे के लहू दोनों में से कुछ लेकर उस वेदी के चारो कोनों के सिंगों पर चलाए और उस लहू में से कुछ अपनी उंगली के द्वारा साथ बार उस पर छिड़क कर उसे इस्राइलियों की भाती-भाती की असुदता छुड़ा कर सुद्ध और पवित्र करें जब वह पवित्र स्थान और मिलाफ वाले तंबू और वेदी के लिए प्रायश्रित कर चुके तब जीवित बकरे को आगे ले जाए और हारुन अपने दोनों हाथों को जीवित बकरे पर रख कर इसराइलियों के सब अधर्मा के कामों और उनके सब अपराधों अर्थात उनके सारे पापों को अंगिकार करें और उनको बकरे के सिर पर धर कर उसको किसी मनुष्य के हाथ जो इस काम के लिए तयार हो जंगल म भेज के छुड़वा दे, वहां बकरा उनके सब अधर्मा के कामों को अपने उपर ला दे हुए, किसी निर्जन स्थान में उठा ले जाएगा, इसलिए वहां मनुष्य उस बकरे को जंगल में छोड़ दे, तब हारुन मिलाप वाले तंबू में आये, और जिस सनी के वस्तरो को पहने हुए उसने पवित्र स्थान में प्रविस किया था, उन्हें उतार कर वही पर रख दे, फिर वहां किसी पवित्र स्थान में जल से सनान कर अपने निज वस्तर पहिन ले, और बहार जाकर अपने होम बली और साधारन जंता के होम बली को चड़ा कर, अपने और जंत प्रविस करें और पापबली का बचड़ा और पापबली का बकरा भी जिनका लहू पवित्रस्थान में प्रायश्रित करने के लिए पहुंचाया जाए विद दोनों च्छावनी से बाहर पहुंच जाए और उनका चमड़ा, मास और गोवर आग में जला दिया जाए और जो उ चाहे वह तुम्हारे निजदेश का हो, चाहे तुम्हारे बीच रहने वाला कोई परदेशी हो, कोई भी किसी प्रकार का कामकाज न करे, क्योंकि उस दिन तुम्हें सुद्ध करने के लिए तुम्हारे निमित प्रायश्रित किया जाएगा, और तुम अपने सब पापों से याजक पत के लिए अभिशेक और संसकार किया जाए, वह याजक प्रायश्रित किया करे, अर्थात वह सनी के पवित्र स्थानों को पहन कर, पवित्र स्थान और मिलाव पाले तंबूग और वेदी के लिए प्रायश्रित करे, और याजकों और मंडली के सब लगों के लिए और यहां तुम्हारे लिए सदा की विदी होगी कि इसराइलियों के लिए प्रतिवर्स एक बार तुम्हारे सारे पापों के लिए प्रायश्रिक किया जाए यहवा कि इस आग्या के अनुसार जो अपने मुसा को दी थी हारुम ने किया वह महायाजक था जो प्रायश्रित के दिन इसरायल के लोगों के लिए बलिदान अरपन करता था यहां बलिदान इसरायली पंचांग के मताबिक साल में एक बार सात्वे महिने के दस्वे दिन दिया जाता था उस दिन जब महायाजक हारुन इसरायल के लोगों के स्थान पर उनके लिए अरपन चड़ाता था, तो वास्तों में उनके सारे अपराद इस बली पशु के उपर चले जाते थे और शुद्ध हो जाते थे, इसलिए प्रायश्रित का दिन इसराल के लोगों के लिए एक बड़ा उत्सो बन गया, दूसरे अरपनों की तरह प्रायश्रित के द इस बलिदान और बलिदानों के बीच में यह अंतर था कि महायाजक को बलिदान के लहू को लेकर पवित्र स्थान में जाना पड़ता था, खुद के और अपने घराने के लिए बैल को पाप बली और मेडे को होम बली के रुप में अरपन करने के बार, महायाजक हारुन इसर दुसरी बकरी को अजाजेल के लिए अरपन करता था। उसके बाद वह सारे इसरायल के लोगों के सामने अजाजेल के बकरे के सिर पर हाथ रखने के द्वारा इसरायल के लोगों के सारे पाप उसके उपर पारिद करता था। और फिर इस बकरे को नियुक्त व्यक्ति के हाथो जंगल में छोड़ दिया जाता था प्रायश्रिक के दिन का बलिदान अरपन इसराइल के लोगों के सारे पापों को साप करता था प्रायश्रिक के दिन महायाजक जो इसराइल के लोगों का प्रती निदित्व करता था वहां बली पसु के सिर्पर हाथ रखने के द्वारा साल भर के पापों को उसके उपर पारिक करता था, वहां दो जीवित बकरे को लाता था और उनके लिए चिठ्थिया डालता था, ताकि वह पहले को परमेशर के लिए अरपन कर सके और दूसरे को इसरायल के लोगों के और समान रूप से नए नियम के समय में हाथ रखने की यह पद्दती मनुष्य जाती के पापों को साफ करने के लिए येशु पर भी लागू की गई, इसरायल के लोगों के साल भर के पापों को मिटाने के लिए हारुन महायाजक को बकरे के सिर्पर हाथ रखने पढ़ते थ क्योंकि महायाजक ने बली पसु के सिर्पर हाथ रखने के द्वारा इसरायल के लोगों के पाप उसके उपर पारिद किये थे, इसलिए इसरायलियों के साल भर के सारे पाप मिट जाते थे, इसी तरह प्रायशक के दिन के बलिदान के द्वारा इसरायल के लोग परमेशुर को दंड दिया जाना था इसलिए सबसे पहले उसे उनके पापों को स्विकार करना पड़ता था यदि माहा याजक बलीपशु के सिर पर हात रखे बिना परमेशुर को अरपन करता तो यह परमेशुर की निंदा करना था और इसराइल इसलिए उसे यह सुनिश्चित करना था कि वह इस प्रकार का पाप न करे। सारी मनुश्य जाती जो पापी बन गई थी, उन्हें बचाने के लिए परमेश्वर को उध्धार की योजना बनानी पड़ी, जो हाथ रखने की विधी के द्वारा परिपूर्ण होती थी। इसराइल के लोगों के पापों को मिटाने के लिए परमेश्वर ने उनके प्रतिनीदी के रूप में महायाजग को खड़ा किया और उनसे बली पस्टु के सीर पर हाथ रखने के द्वारा इसराइल के लोगों के साल भर के पापों को बलिदान पर पारिक करवाया। उसी रूप से तंबू की अंदर परमेश्वर को अरपन किये गए सारे बली पसु ने हाथ रखवाने के द्वारा इसराइलियों के पापों को स्विकार किया था और उनकी जगा उन पापों के दंड को सहा था अपना लहू बहाय था और मर गए थे परमेश्वर की धारमिक्ता और प्रेम को संपूर्ण रिती से परिपूर्ण करने के लिए इसराइल के लोगों को अनिवार या रूप से साल में एक बार प्रायाश्वर के दिन बली पसु के सिर पर महायाजग के हाथ रखवाने के द्वारा इस बलिदान को और पन करना और उसका लहू बहाने के लिए उसका गला काटना पड़ता था दूसरे सब्दों में इस बलिदान के द्वारा परमेश्वर एक ही बार में हमेशा के लिए इसराइलियों के साल भर के पापों को साफ करना चाहते थे यहां परमेश्वर के प्रेम का नियम था जो उसकी दया और न्याई को परिपूर्ण करता था क्योंकि परमेश्वर न्याई है इसलिए अपने नियम के नुसार अपने लोगों के पापो को एक ही बार में मिटाने के लिए परमेश्वर ने बलिदान का मेमना यानि कि येश्व मसी को तयार किया हाथ रखने के द्वारा हमारे सारे पापों को उसके उपर डाले और कुरूस पर उसका लहू भाया ये शुरू जिसने खुद को अनंत बलिदान के रूप में अर्पन किया था उसने इस पद्दती के द्वारा हमेशा के लिए प्रत्येक लोगों के पापों को ले लिया था एक बार अपना लहू बहाया और इस प्रकार हमारे लिए पाप से उध्धार को परिपूर्ण किया इसलिए हमें इस विश्वास के साथ परमेश्वर के सामने आना चाहिए उसे उस विश्वास के साथ परमेश्वर के पास आना चाहिए जो पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास करता है। उनके पाप उसके उपर पारित करने पड़ते थे और फिर उसके गले को काटना पड़ता था उसका लहू निकालना पड़ता था और फिर इस लहू को याजक को दिना पड़ता था और फिर याजक को कुछ लहू लेकर होमबली की वेदी के सिंगों पर अपनी उंगली से छिड पर्मेश्वर इसे उसकी चर्वी को वेदी पर जलाना भी पड़ता था और फिर परमेश्वर जलती हुई चर्वी की शुगंद को लेता था। हमने पहले ही सिखा है कि इसराइल के लोगों के पापों को मिटाने के लिए परमेश्वर ने प्रायस्षित के दिन को तयार किया जहां माया जग के हाथों को बली पसु के सिर्पर रखा जाता था और उसका लहू भाया जाता था। इस मामले में भी बली पसु के सिर पर हात रखे बिना परमेश्वर इसराइलियों के पापों को शुर्द नहीं करता था। इसी प्रकार से पुराने नियम में दिया गया प्रायश्वर का बलिदान नए नियम के येश्व के बप्तिस्मा और लहू से संबंद रखता है। इस प्रकार जब यहना बप्तिस्मा देने वाले ने येश्व के सिर पर हात रखने के द्वारा उसे यर्दन नदी में बप्तिस्मा दिया। तब जगत के सारे पाप उसके उपर डाले गए। पुराने नियम का निर्दोस बलिदान के अरपन को और नए नियम के परमेश्वर के निर्दोस मेम ने येश्व को अपने उपर हात रखवाना पड़ा। और समान रिती से लहू भाया और मरे। इसलिए पापियों के लिए तयार किया गया हात रखने और लहू भाकर दिये जाने वाला बलिदान पुराने और नए नियम में एक समान था। मनुष्यों के पापों के अपरी हारी रूप के कारण परमेश्वर का क्रोध निश्टिक था। पर्मेशुर के सामने हम पापी थे, जो हमारे पापों की वज़से मरने वाले थे, ठीक उसी तरह जिस प्रकार पाप बली पाप उठाने की वज़से मरता था जब हम बरिदान के अरपन को टुकड़े में काटने और होमबली की वेदी पर जलाने की कलपना करते हैं, तब हम पर्मेशुर के अनुगर के उध्धार को समझ सकते हैं, कि हम भी पर्मेशुर के सामने नस्ट होने के लिए बंदे हुए थे, और फिर भी प्रवु ने युहन् को प्राप्त कर रहा है और जल्द ही प्रभु के बप्तिस्मा और लहु पर उध्धार के रुप में विश्वास करना चाहिए, हमें हमारे पापों की सजा देने के बजाए, हमें बचाने के लिए पर्मेशुर ने उध्धार का निर्दोस बलिदान तयार किया, इस अनंत ब पहले आपको पर्मेश्वर के सामने यहां अंगिकार करना चाहिए, कि आप पापी है जो पाप के दंड का सामना कर रहे हैं, और फिर आपको विश्वास करना चाहिए, कि येश्व मसी के द्वारा परमेश्वर ने उध्धार की योजना को परिप्रून किया, जिसे उसने स इस बलिदानी पदती में जिस बलिदान के सिर पर हाथ रखा गया हो और लहू बहाया गया हो उसे ही सच्चे बलिदान के अरपन के रूप में स्विकार किया जाता था जो इसराइलियों के पापों को साफ करता था विश्वास से हमें भी परमेश्वर को यह बलिदान अरुपन करना चाहिए जिसके उपर हात रखे गए हो और जिसका लहू बहाया गया हो जो पवित्र सास्तर में लिखा है उसी रूप से बलिदान की पद्दती के रूप नहो प्रभु ने अपना लहू बहाया क्योंकि उसने बप्तिस्मा के द्वारा हमारे सारे पापो को ले लिया था हमारी जग़ पाप के दंड को सहा था और इस तरह हमारे सारे पापो को मिठाया था जब हम पानी और आत्मा के वच्चन पर विश्वास करते हैं और जब हम प्रभू के सिर पर हमारे हाथ रखते हैं जो हमारा बलिदान का अरपन बना है और इस प्रकार हमारे पापों को उसके उपर पारिद करते हैं तब हम यह विश्वास करने के द्वारा पापों की माफी प पारिक कर सकते हैं जो हमारे लिए बलिदान का अरपन बना है और हम उसके साथ मर सकते हैं और इस सत्य में उसके साथ जी सकते हैं। हमारा उध्धार परिपूना किया है। हमें ये शुर के बपतिस मां पर विश्वास करने के द्वारा उसके सिर पर हाथ रखने चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हम विश्वास से निर्दोस बलिदान के अरपन के सिर पर हाथ रखते हैं और उसका लहू बहाते हैं केवल तब हम हमारे सारे पापों से बच सकते हैं इसी तरह जो कोई भी परमेशर के सामने अपने पापों से माफी पाना चाहता है उसे जीवन की कीमत चुकानी चाहिए क्योंकि पाप की मजदूरी मृत्यु है चाहे कोई धनवान है या गरीब है इसकी परवा की ये बीना बलिदान का यह अर्पन होना जरूरी है जो उस व्यक्ति के पापों की कीमत और जीवन के प्रायशर की कीमत चुकाता है जब तक आप इस तरह परमेशर की आग्या का पालन नहीं करते तब तक कोई भी विश्वास से पाप की मापी नहीं पाप प्राप कर सकता प्रायशर के दिन का बलिदान आईए हैमलेव्य वस्ता अध्याई 16 वचन 6 से 10 को देखे और हारुन उस पाप बली के बचड़े को जो उसी के लिए होगा चड़ा कर अपने और अपने घराने के लिए प्रायशर करे और उन दोनों बकरों को लेकर मिलाव पाले तंबू के द्वार पर यहोवा के सामने खड़ा करे और हारुन दोनों बकरों पर चिठ्थिया डाले एक चिठ्थी यहोवा के लिए और दूसरी अजाजेल के लिए, और जिस बकरे पर येहोआ के नाम की चिठी निकले, उसको हारुन पाप बली के लिए चिठी निकले, वह येहोआ के सामने जीविक खड़ा किया जाए, और वह अजाजेल के लिए जंगल में छूड़ा जाए इस्राइल के लोगों को अपने पापों की माफी प्राप्त करने की योग्य बनाने के लिए उनकी जगा महायाजक बलिदान अर्पन करता था जिसके सीर पर हात रखा गया था और उसके लहु को बहाया गया था हम आज के मसीहों के विश्वास का कैसे वरंग कर सकते हैं यहां वो विश्वास नहीं है जो जिसका बलिदान उनके पापो उसके उपर पारित करने के द्वारा पापों की माफी पाता है यदि आपका विश्वास ऐसा नहीं है, जिसमें हात रखने के द्वारा अपने पापों को येशु मसी के उपर पारित किये गए थे, तो फिर आप में कोई समस्या है जब तक आपका विश्वास ऐसा ना हो जो येश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर विश्वास करता हो तब तक वह परमेश्वर के द्वारा स्विक्रूत विश्वास नहीं हो सकता हम परमेश्वर के सामने नियमों का पालन करने में असफल रहे हैं और पिछले साल के दोरान हमने सब प्रकार के पाप किये हैं इसलिए यदि हम पुराने नियम के समय में जीवन जी रहे होते तो हमें हमारी जगह जो महायाजक ने बलिदार अरपन किया था उस परमेश्वर के पाप बली पर विस्वास करने के द्वारा पापों की माफी को प्राप्त करना पड़ता। परमेश्वर को विस्वास का बलिदान देने के लिए सबसे पहले हमें यह स्विकार करना चाहिए कि हम हमारे पापो की वज़से नर्द के लिए बंदे हुए हैं और फिर हमें हाथों को रखने की वीधि पर जो हमारे पापो को बलीपशुर पर पारिक करता है जिसे परमेशुर ने हमारे लिए तयार किया है और लहु बहाने पर विश्वास करना चाहिए क्योंकि बली पसु के ऊपर हाथ रखना और उसके लहू बहाने में उद्धार की सामर्ते थी। इसलिए पुराने नियम के लोग इस बलिदान के द्वारा उनके पापों की माफी को प्राप करते थे। जो महायाजक परमेश्वर के द्वारा स्थापित बलिदान की पद्धती के मुताबिक अरपन करता था। बलिपस उपर अपने हाथ रखने के द्वारा महायाजक साल भर के पापों को उसके उपर पारित करता था। उसका लहू बहाने के लिए उसके गले को काटता था और प्रयाशिक के ढखने और उसके पुरुवकी और साथ बार लहू छिड़कता था ऐसा करने के द्वारा वह साल में एक बार परमेश्वर को सच्चा अरपन चड़ाने से रुपता नहीं था इसी तरह पुराने नियम में इसरायल के लोग अपने पापों के संप्रोन माफिक को प्राप करते थे किसी तरह महायाजक के द्वारा दिये गए पाप बली के अरपन के द्वारा इसरायल की लोग विश्वास करते थे और अपने रिदे में निश्चित करते थे कि उनके सारे पाप मिठ चुके हैं पुराने नियम के प्रायश्चित का बलीदान हमें नए नियम में यहां दिखाता है कि येश्व मसी ने योहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने के द्वारा हमारे पापों को उठाया और कुरुस पर अपना लहुबा आया और इस प्रकार हम इस येश्व मसी प माफी को प्राप्त कर सकते हैं और उन्हें इस सुसमाचार को अपने रिदे में खोदना चाहिए। इसी तरह सारे पापों की माफी के बलिदान को पहले से ही स्थापित किया था और वाइदा किया था वह उसे परिप्रून करेगा। और उद्धार का यह वाइदा तंबू को बनाने वाली सामगरी, नीले बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में भी प्रगट हुआ था। प्रायशित के दिन का बलिदान तंबू के अंदर पूरा किया गया। प्रायशित के दिन इसराइल के लोगों के सारे पापों को लेने के लिए महायाजक सारे इसराइलियों के सामने बलिदान के अरपन के सीर पर हाथ रखता था। उसकी जगह पर बलिदान के सीर पर हाथ रखने के द्वारा उनके पापों को उसके उपर पारित करना महायाजक के लिए बहुत ही आवशक था. जब हारुन महायाजक प्रायशक के दिन तंबू के अंदर इस्राइल के लोगों के लिए बलिदान अरपन करता था, तब दूसरा कोई भी व्यक्ति तंबू के अंदर प्रवेश नहीं कर सकता था. वहाँ एक अद्बूत प्रसंद था, क्योंकि बहुत सारे याजक तंबू के आंगन में अपने कारियों को करते थे, लेकिन वह जग़ प्रायशक के दिन खाली रहती थी. महायाजक बलीपसु के सीर पर हाथ रखने के द्वारा इसरायल के लोगों के पाप उसके उपर पारिक दरता था, बलिदान के लहू को परम पवितर स्थान में लेकर जाता था, और अपनी उंगली से पुर्व में प्रायशक के धखने के उपर छिड़कता था, और में लहू छिड़कता था, तब यहाँ घंटिया बचती थी, और तंबु के बाहर बैटे हुए इसरायल के लोग घंटी के आवास को सुनते थे, जब इसरायली सोने की घंटी के आवास को सुनते थे, तब उन्हें पता चलता था कि अब महायाजक उनके स्थान पर परमेश् इसके बाद हारुन महायाजक तंबु के बाहर आता था, दूसरी बच्चु ही बकरियों को बलिदान के लिए लिता था, और इसरायल के लोगों के सामने इस पसुर को प्रायश्च के दिन के बलिदान के रूप में चड़ाता था, परमेश्वर ने इसरायल के लोगों को प्राइश्रित के दिन महायाजक बलिदान के बकरे को इसराइल के लोगों के सामने लाता था। हमने आपके और एक दूसरे के खिला अंगिनत पाप किये। आपने जिस तरह हमें जीवन जीने के लिए कहा था वैसे जीने में हम विफल रहे और हमने वो काम किये जो आपने करने के लिए मना किया था। व्यक्ति के हाथों उसे जंगल में छोड़ देता था। क्योंकि पाप की मजदूरी मृत्यू है इसलिए परमेश्वर बली पसु को इसरायल के लोगों के पाप स्विकार करने के बाद जिन्दा नहीं छोड़ सकता था। जिस बकरे को जंगल में छोड़ दिया जाता था उसे सहन करना पड़ता था और मरना पड़ता था। क्योंकि उसने इसरायल के लोगों के सारे अपराद दोश और पापो को उठाया था। महायाजग के हाथ रखने के द्वारा इसराइलियों के प्रत्यक पाप बली पसु के उपर पारित हो जाते थे। कि आज के लोगों के पाप भी हाथ रखने के द्वारा बलीदान के अरपन पर पारित किये जा सकते हैं। जिस तरह पुराने नियम में महायाजक के हाथ रखने के द्वारा इसरायल के लोगों के पाप पारित हो जाते थे। यदि ऐसा संभव नहीं होता, तो आज के लोगों के लिए अपने पापों की माफी पाने का रास्ता कहा है? कौन उनके पापों को पारित करेगा? कैसे? और क पुराने नियम में परमेशुर के द्वारा स्थापित बली प्रथा के अनुसार, नए नियम में येशु मसी ने युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के पापों को उठाया। जिस तरह महायाजक इसरायल के लोगों के लिए जो बलिद तो फिर आज के लोगों के सारे पाप कहा है वे अब येशु मसी के सिर पर है जिस प्रकार अजाजल के बकरे ने महायाजक के द्वारा हात रखवाने से इसराइल के लोगों के सारे पापों का स्विकार किया था उसी तरह हम जो वरतमान युग में जी रहे हैं उनके पापों क माफी के लिए येशु अनंत बलिदान का अरपन था येशु जो हमारे लिए बलिदान बना उसने हमारे पापों के लिए खुद को परमेशुर के लिए अरपन किया दूसरे सब्दों में येशु ने यहनना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया और खुद को जंगल में छोड़ दिया गया था, वह जिंदा नहीं रह पाता था, क्योंकि वहाँ कोई पानी नहीं था, लेकिन एकांध जंगल में केवल जलते हुए सूरज की धुग थी, इसी तरह येशु को भी कुरूस पर चड़ाना पड़ा, क्योंकि उसने पहले ही अपने बप्तिसम के द्वारा जगत के पापो को ले लिया था, जिस प्रकार बकरे को विरान जंगल में छोड़ दिया जाता था, उसी प्रकार जगत के पापो को अपने उपर उठाने वाले येशु को बहुत सारे लोगों के द्वारा तिरस्कृत और ग्रूनित किया गया, यदि बलिदान क के बकरे को विरान और उजड़े हुए जंगल में अकेला छोड़ दिया गया था, तो क्या वह प्यास के मारे वहां घुमने के कारण अंत में मारा नहीं होगा। उसी तरीके से येशु को जिसने हमारे पापों को स्विकार किया था, उसे कई लोगों के द्वारा तिरस्कृत किया गया। येशु के धर्मी कारे को देखने, सुनने और विश्वास करने के द्वारा हमारे पापों की माफी प्राप कर सकते हैं। ये हमसे कहता है कि येशु मसी ने युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया। जगत के पापों को उठाया कुरूस पर चड़ाया गया, अपना लहु बहाया मरा और फिर से मृत्यू से जीवित हुआ। वे आज भी अपने पंचांग के मताबिक सातवे मैने के दस्वे दिन प्रायश्रित का बलिदान चड़ाते हैं। क्योंकि परमेश्र ने उन्हें आग्या दी है। लेवे विवस्ता अध्याई 16 वचन 34 और यह तुम्हारे लिए सदा की विदी होगी कि इसराइलियों के लिए एक बार तुम्हारे सारे पापों के लिए प्रायश्रित किया जाए। जगत के पापों को अपने उप उठाया, कुरूस पर चड़ा और इस प्रकार पापों को साफ करने के कारियों को संपूर्ण रिति से परिपूर्ण किया है। परमेश्र ने इसराइल के लोगों को आदेश दिया कि वे प्रायश्रित के दिन बरिदान का अरपन करे। उसने ऐसा किया क्योंकि वे लोग आगे भवेश्र की और देख सके। जब पिता परमेश्र पिता अपने पुत्र येश्यु मसी के बप्तिस्मा और उसके लहु बहाय जाने के द्वारा समगर मनुष्य जाती के पापों का फ्रायश्रित करे। इसलिए परमेश्र पिता का इकलोता पुत्र और समगर मनुष्य जाती का उधार करता येश्यु मसी प्रत्यक व्यक्ति के पापों को मिटाने के लिए इस पुत्वी पर आया। परमेश्यु के प्रेम से सब कुछ परिपूर न किया। और मनुष्यों के सामने परमेश्यु को खुद पर डालने के लिए योहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने और कुरुस पर अपना लहू बहाने के द्वारा येशु ने जगत के सारे पाप और अप्रादों को मिटा दिया है उसके लिए खुद ने दंड सहा और इस प्रकार हमारा उध्धार करता बना परमेशों ने मुसा को बुलाया और पहले उससे नियम दिये फिर परमेशों ने उसे आदेश दिया कि वे नीले बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े की सामगरी से मिला पौला तंबु बनाए और उसने उसे बलिदान की पद्धती दी यह करने के द्वारा परमेशों ने इसरायल के लोगों को हाथ रखने और लहु बहाने के महत्व को समझाने के योग्य बना और उसके बदले में उसने उन सब को येशों मसी तंबु में भविश्यवानी की हुए उद्धार के द्वार को दिखाया जो इस पृत्वी पर आया बप्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के पापों को अपने उपर उठाया कुरूस पर चड़ा और लहु बहाया पाप दोने का उद्धार जो परमेश्व ने हमें दिया है वह तंबु के द्वार को बनाने की सामगरी में प्रगट हुआ है तंबु को बनाने के लिए इस्तमाल हुई सामगरी के बीच में नीला कपड़ा दर्शाता है कि येश्व ने युहनना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के सारे पापों को एक ही बार में हमेशा के लिए उठाया बेंजनी कपड़ा दर्शाता है कि येशु मसीर राजाओ का राजा और प्रभू का प्रभू है क्योंकि वही सच्चा परमेशुर है जिसने ब्रम्हान की रचना थी है लाल कपड़ा हमसे कहता है कि क्योंकि येशु ने बप्तिस्मा लिया इसलिए उसने क्रूस पर अपने लहु को बहाने के द्वारा सारे पापियों के पापों को दंड को सहा और बटी हुई सनी का कपड़ा हमसे कहता है कि बाईबल नीली बेंजनी और लाल कपड़े में प्रगट हुए इन तिन सिवकाई को स्पस्ट रिधी से वर्णन करती है उद्धार करता है और उसने युहना बक्तिस्मा देने वारे से बक्तिस्मा लेने के द्वारा और कुरुस पर अपना लहु बहाने के द्वारा उनके सारे पापों को साफ किया है जो तंबू को तयार करने की सामगरी नीले बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में भी प्रगट हुई है और इस प्रकार उन्हें अपने पापों की माफी को प्राप्त करना चाहिए मूसा के द्वारा परमेश्वन ने उध्धार की नियम मनुष्य जाती के लिए पाप की माफी की नियम की स्थापना की है और जब समय आया तब उसने येश्व मसी को इस पृत्वी पर बेजा और यहना बप्तिस्मा देने वाले से उसका बप्तिस्मा करवाया और कुरूस पर उसका लहुबाया ताकि येश्यू बलिदान का अर्पन बन सके जो जगत के पापों को साफ कर सके और यह करने के द्वारा परमेश्वर ने उन सब को अपने पापों से सुद्ध होने के लिए योग्य बनाया जो इस पर सच्चा विस्वास करते हैं इसलिए जब हम येश्यू मसी पर अपने उधार करता के रूप में विश्वास करने का दावा करते हैं तब हमें येश्यू ने लिये हुए बप्तिस्मा और कुरूस पर बहाय हुए उसके लहु को जानने के द्वारा विश्वास करना चाहिए जिस प्रकार पुराने नियम का बलिदान का अरपन हाथ रखवाने द्वारा पापियों के अपरादों का स्विकार करता था और अपना लहू बहाने के द्वारा उनके पापों का दंड सहता था वैसे ही येशो मसे इस कृत्वी पर के सारे लोगों के लिए पाप बली बन कर आया। बबतिस मलेने के दौरा जगत के पापों को उठाया, कुरूस पर चड़ा और अपना कीमती लहू बहाया, और इस पर विश्वास करने वाले सारे लोगों के पापों को हमेशा के लिए मिटा दिया हमें लिखे हुए वचन पर जैसा है वैसा ही विश्वास करना चाहिए बाइबल का सत्की यह है कि जिस प्रकार पूराने नियम में महायाजक प्रायाशित के दिन बलिदान अर्पंग करता था उसी समान येशु इस कृत्वी पर आया, बप्तिस्मा लिया और कृुस पर चड़ा और हमें जगत के सारे पापो से एक ही बार हमेशा के लिए बचाने के लिए अपना लहु बहाया इसलिए हमें बाइबल पर जैसा लिखा है उसी प्रकार विस्वास करना चाहिए हम हमारे पापो के कारण दंड के हकदार है लेकिन येशुमसी इस पृत्थी पर आया और अपने बप्तिस्मा और लहू से हम सब को हमारे सारे पापों से बचाया परमेश्वर ने हमारे सारे पापों को माफ किया है फिर भी सत्य पर विश्वास न करना पाप है जिसे कभी भी परमेश्वर के द्वारा माफ नहीं किया जाएगा उसने केवल एक पाप को छोड़कर जगत के सारे पापों को मिटा दिया है अर्थात पवित्र आत्मा के विरुद निंदा का पाप इसलिए जो लोग वास्तों में पापों के माफी पाना चाहते हैं उन्हें इस सत्य पर विश्वास करना चाहिए कि येश्यू मसी ने बब्तिस्मा लिया अपना लहु बहाया, मृत्यू से फिर जीवित हुआ और इस प्रकार हमें जगत के सारे पापों से छुड़ाया इस सत्य के अलावा हमारे पापों की माफी के लिए कौन से अच्छे कर्म है अब हमारे लिए समय आ गया है कि हम पानी और आत्मा के सुसमाचार के सत्य को जाने और इस सत्य पर विश्वास करे प्रत्यक व्यक्ति को यहां समझना और विश्वास करना चाहिए कि तंबूग के द्वार में प्रगट हुए नीले, बैंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में प्रगट हुआ सत्य, सच्चे उधार का सुसमाचार है और इसलिए हमें उन पर विश्वास करना चाहिए सपस्ट और अतूट सत्य यहां है कि येश्व ने अपने बप्तिस्मा, कुरुस पर अपने लहु बहाने और मृत्यू से अपने पुनुर्थान में विश्वास्यों को उधार दिया है और वह सब हमें जगत के पापों से बचाने के लिए परिपुरुन हुआ पुत्र का बलिदान जो पिता परमेश्वर चाहते थे आईए हिम इबरानियों की पत्री अध्याई 10 वचन 5-9 की और मुड़े इसी कारण वह जगत में आते समय कहता है बलिदान और भेट तुने ना चाही पर मेरे लिए एक देह तयार की होम बलियों और पाप बलियों से तु प्रसन नहीं हुआ तब मैंने कहा देख मैं आ गया हूँ पवित्र सास्तर में मेरे विशे में लिखा हुआ है ताकि हे परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी करूँ उपर तो वह कहता है न तुने बलिदान और भेट और होम बलिया और पाप बलियों को चाहा और न उनसे प्रसन हुआ यद्यपी ये बलिदान तो व्यवस्था के अनुसार चड़ाय जाते है फिर भी कहता है देख मैं आ गया हूँ ताकि तेरी इच्छा पूरी करू अतह वह पहले को उठा देता है ताकि दूसरे को नियुक्त करे इसका मतलब है कि पुराने नियम के हर दिन चड़ाय जाने वाले अरपन से जगत के पाप संपुर्ण तरीके से नहीं मीटाय जाते और अनंद काल का बलिदान देने के लिए येशु मसीश पृत्वी पराया बप्तिस मलिया अपना लहु बहाया मृत्यू से फिर जीवित हुआ और इस प्रकार हम सब का उध्धार करता बना बजन सहीता अधियाई 40 वचन 7 का मतलब जो इस प्रकार है तब मैंने कहा देख मैं आ गया हूं क्योंकि पुस्तत में मेरे विसे ऐसा ही लिखा गया है अर्थात येशु मसीश पृत्वी पराये और खुद पर पाप रखवाये और लहु बहाने की द्वारा सारे पापों को साफ किया ठीक उस तरह जैसे पुराने नियम में लिखा हुआ है पुराने नियम के युग में प्रायाशित के दिन बली पसु के सिर्फ पर महायाजक अपने हाथ रखकर इसरायल के लोगों के पाप उसके उपर पारिक करता था और परमेश्वर को और पंट चड़ाता था और इस प्रकार इजरायल के लोगों के पापों की माफी मिलती थी। उसी प्रकार येश्व मसी जो समगर मनुश्य जाती का अनंत बलिदान बनने के लिए इस पुर्थी पर आया, हाथ रखने की विधी के रुप में बक्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के पापों को खुद करते हैं। जिस प्रकार परमेश्व ने तंबु की बली प्रथा के वाइदा किया था, ठीक उसी प्रकार नए नियन में येश्व इस पुर्थी पर आया और एक ही बार में हमेशा के लिए हमारे उद्धार को परिप्रून किया। जो लग उसके उद्धार पर विश्वास क अर उद्धार के उस वाइदे को बप्तिस्मा लेने और अपना लहू बहाने के द्वारा परिप्रून किया। और इस प्रकार परमेश्वर के वचन को संप्रून किया। दूसरे सब्दों में परमेश्वर के सारे वाइदे अंत में येश्व मसी में परिप्रून हुए। इस्राइल के लोग विश्वास करते थे कि केवल नियम और भवीश्य वक्ताओं की भवीश्य वानी ही परमेश्वर का वच्छन है. लेकिन वे उस येशु मसी पर विश्वास करने के लिए अक्षन थे जो नया नियम के युग में परमेश्वर और उद्धार करता के रूप में हमारे पास आया इस्राइल के लोगों के साथ इस जगत के सारे लोगों को यहां समझना चाहिए कि येशु मसी खुद परमेश्वर है और अपने रिदे में स्विकार करना चाहिए कि वही आने वाला मसी है येशु क्यों आया? जिस प्रकार येशु परमेश्वर पिता की इच्छा को पुरा करने के लिए आया इसलिए वहां उन लोगों को उध्धार करता है जो यहां विश्वास करते है कि वहां इस पुरुथी पर उनके पापों को हमेशा के लिए साफ करने के लिए आया जिस प्रकार इब्रानियों अध्याई 10 वचन 10 कहता है उसी इच्छा से हम येश्यों मसी की दे के एक ही बार बलिदान चड़ाये जाने के द्वारा पवित्र किये गए है हमें इस पस्ट रुप से समझना और विश्वास करना चाहिए कि यह पिता परमेश्वर की इच्छा थी कि येश्यों मसी इस प्रुथ्वी पर पैदा हो उसने पिता की इच्छा के अनुसार बप्तिस्मा लिया उसी इच्छा से वह कुरूस पर चड़ा कुरूस पर मरत्य दम तक अपना लहू बहाया, मृत्यू से फिर जीवित हुआ और इस प्रकार उस पर विश्वास करने वालों का उध्धार करता बना पिता परमेश्वर की इच्छा अनुसार हमारे सारे पापों को मिटाने के लिए येश्व मसी को अपने बप्तिस्मा और लहू बहाने से सारे पापों को मिटाने के द्वारा मनुष्य जाती के उध्धार करता को परिपूर्ण करना पड़ा इसी तरह उसने खुद की इच्छा से खुद को कुरूस पर सौंपा इस प्रकार हमें संपुर्ण उध्धार दिया क्योंकि येश्व मसी ने न केवल इसराइल के लोगों के लिए लेकिन सारे अन्य जातियों के पापों को मिटाने के लिए खुद को बलिदान किया इसलिए हम केवल तभी उध्धार प्राप कर सकते हैं यदि हम अपने रिदई से इस पर विश्वास करे उसके 23 साल के जीवन के दोरान येश्व ने किवल एक बार ही बक्तिसमा लिया पेकिन उध्धार करता के इस धर्मिकार्य ने यगत के पापियों को एक ही बार में हमेशा के लिए बचाया यही एक मात्र और संपुर्ण उध्धार है जिस प्रकार येश्व ने मनुशजाती के द्वारा दिये गए सुरुवात से लेकर अंध के पापो को मिटाया उसी प्रकार उसने हमें भी विश्वास के द्वारा हमेशा के लिए उध्धार पाने के योग्य बनाया एक बार हमेशा के लिए खुद की देख को अरपन करने के द्वारा येश्व मसी ने हमें हमेशा के लिए संपुर्ण किया है जिस प्रकार उसने युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया और अपना लहु भाने के द्वारा हमारे पापों का दंड सहा इसलिए हमें बड़े आनन से अपने रिदे में इस असल सु समाचार पर विश्वास करना चाहिए और हमारे सारे पापों से उध्धार प्राप्त करना चाहिए पिता परमेश्वर की इच्छा के द्वारा येश्य मसी हमारे सारे पापों को उठाने और जीवन की कीमत चुकाने के लिए इस पुर्थी पर आए और उसने सफलता के साथ पिता की इच्छा के अनुसार परमेश्वर के प्रेम के द्वारा अपना सच्चा उध्धार प्रगट किया यह वचन वास्तों में सत्य है जिस पर आपको और मुझे जो इस आधोनिक जगत में जी रहे हैं उन्हें विस्वास करना चाहिए हमें येश्यु के बप्तिस्मा और कुरुस पर उसके बहाय हुए लहु को एक साथ जुड़ना चाहिए और उन पर एक सत्य के रुप में विस्वास करना चाहिए जो हमें संपुन रिती से बचाता है यदि हम ऐसा करने में असनफल होते हैं तो हम निस्चिती पापों की अनंत माफी को गवा देंगे इसलिए हमें परमेश्वर के लिखित वचन के अनुसार विस्वास करना चाहिए पानी और आत्म के सुसमाचार के सत्य की मुताबिक पानी और आत्म का सुसमाचार प्रकास लालता है लेकिन यदि हम जब परमेश्वर पर विश्वास करते हैं तब इस सच्चे सुसमाचार से कुछ जोड़ते हैं कि पानी और आत्मा का सूसमाचार भी सांसारिक सिध्धानतों में से एक है, जिस प्रकार मसीही पाप करते हैं। वे सिखाते हैं कि व्यक्ति हर दिन प्रायशत की प्रात्ना अरपन करने से किसी भी प्रकार के पापों की माफी प्राप कर सकता है। परमेश्वर ने इबरानियों अध्याई 10 वचन 11 में स्पश्ट रुप से कहा है हर एक याजग तो खड़े होकर प्रति दिन सेवा करता है एक ही प्रकार के बलिदान को जो पापों को कभी दूर नहीं करता बार-बार चड़ाता है यहाँ परमेश्वर हमसे कहता है कि क्योंकि केवल हम कुरूस के लहूपर हमारे विस्वास के द्वारा परमेश्वर से हमारे प्रति दिन के पापों की माफिक को प्राप्त नहीं कर सकते क्योंकि येशु ने बप्तिस्मा लेने और कुरूस पर मरने के द्वारा पिता परमेश्वर को बलिदान अरपन किया वह उद्धार का संप्रून बलिदान है इसलिए हम इस बलिदान पर विश्वास करने के द्वारा पूरी तरह बचाये गए है क्योंकि जब येशु ने युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया तब जगत के पापों को उसके उपर पारित किये गए इसलिए येशु इन पापों को कुरूस पर ले जा सका और उस पर मर सका ताकि उन पापों के दंड को समाप्त कर सके और इस प्रकार उसके बप्तिस्मा और लहू बहाने पर विस्वास करने वालों के पाप शुद्ध होते हैं येश्व ने जब बप्तिस्मा लिया और कुरूस पर लहू बहाया उस पर विस्वास करने के द्वारा हम भी येश्व मसी के साथ मर गये हैं और विश्वास से उसके साथ फिर जिलाए गए हैं। रोमियो अधियाई 6 वचन 23 कहता है, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यू है, परंतु परमेश्वर का वर्दान हमारे प्रभु मसी येशु में अनन्त जीवन है। पाप की मजदूरी मृत्यू है, फिर चाहे वो कुछ भी हो, और इसलिए मजदूरी को जीवन से चुकाया जाना चाहिए। इसलिए येशु मसी के लिए मनुश्य की देह में इस पुत्वी पर आना, युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेना और कुरुस पर अपना लहु बहाना जरूरी था। वास्तों में आपके पापों को येशु पर पारित करना उसके बप्तिस्मा के द्वारा परिप्रोन किया गया और इन पापों को उठाने और मरने के द्वारा येशु ने आपके पापों की कीमत चुकाई है और उनको एक ही बार में हमेशा के लिए मिटा दिया है फिर भी इस तब वे अपने पापों के कारण परमेश्वर के सामने भईभीत होते हैं। परमेश्वर के उद्धार के सूसमाचार ने हमें पूरी तरह से बचाया है और हमारे पापों के सारे दंड को ले लिया है तो फिर ऐसा कौन सा कारण है जिसकी वज़से हमें चिंता करने की जरूरत है। तुम्हारे पाप चाहे लाल रंग के हो तो भी वहीम के समान उजले हो जाएंगे और चाहे अरगवानी रंग के हो तो भी उनके समान स्वेत हो जाएंगे। हम सब विश्वास से बच सकने हैं क्योंकि पुराने नियम की बली प्रथा के मुताविक जिसमें बलिदान के अरपण पर हाथ रखने के द्वारा सारे पाप उसके उपर पारित किये जाते थे। ठीक वैसे ही येश्व के बप्तिस्मा ने जगत के सारे पापो को स्विकार किया है। वे अपने विश्वास को बढ़ाने के लिए हर दिन विलाव करते हैं और रोते हैं क्योंकि उनका विश्वास येश्व के कुरुस के दुख के साथ जुड़ा हुआ है। ऐसे लोगों के रिदे पूरी तरह से पत्व भरस्ट और दोस्पूर्णा है और अब उन्हें इस गलत विश्वास को छोड़ देना चाहिए। यहां आप और मैं हैं जिसे परमेश्वर की दयाक की जरुरत है जो हमारे उधार करता येश्व ने अपने बक्तिस्मा और लहु के द्वारा हमें दिया है ना कि येश्व को हमारी सहानु भुती और भक्ती की जरुरत है। वे सोचते हैं कि परमेश्वर को किसी चीज की घटी है और जैसे वहाँ उनके विश्वास करने के लिए भीक मांगता है। पर नहीं कर पाते जो उन्हें पापों से संप्रून बनाता है। परमेश्वर का नाम वियर्थ में लेते हैं इसलिए वे न तो जानते हैं और नहीं विश्वास करते हैं कि उद्धार करता येश्व मसी ने उनके सारे पाप संपूर्ण रिती से मिटा दिये हैं। और इसके परिनाम स्वरूप वे उद्धार नहीं प्राप्त कर सकते। परमेश्वर ने कहा है, मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं उस पर दया करूँगा। और जिस किसी पर कुपा करना चाहूं, उसी पर कुपा करूँगा। यदि परमेश्वर ने अपनी दया से उध्धार के नियम के द्वारा पापियों को बचाने का फैसला किया है, तो फिर वह ठीक वैसा करेगा जैसा उसने फैसला किया है। इसलिए हमें पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विस्वास करना चाहिए और हमारे सच्चे उध्धार को प्राप्त करना चाहिए। प्रुन उद्धार के सूसमाचार, यानि पानी और आत्मा के सूसमाचार को पहचानता और विस्वास करता है, वे अपने सारे पापों से चुटकारा पाएगा। पापी, जो पर्मेशुर्ड के सूसमाचार पर विस्वास नहीं करते, वे अपने पापों का दंड सहेंगे। लेकिन जो लोग येश्युक्त के पापों को सुद्र करने के सत्य पर विस्वास करते हैं, वे अपने पापों से उध़ार पाएंगे। हर कोई जिसके विवेक में पाप है वो बिमार है और इसलिए लोग उधार के निराधार आदारीन सिध्धान्त के साथ आते हैं जो पानी और आत्मा के असल सुसमाचार से पूरी तर अलग है वे ऐसे नीरतक सिध्धान्तों से अपने विवेक को आराम देने की कोशिस करते हैं ऐसे भी लोग हैं जो कहते हैं मैं येशु पर विश्वास करता हूँ इसलिए मेरे रिदे में पाप होने से कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन हमें भूलना नहीं चाहिए कि जिनके रिदे में पाप हैं वे नरक में डाले जाएंगे क्योंकि परमेश्वर वास्तों में ऐसे लोगों का उनके पापों की वज़से न्याई करेगा क्योंकि वे शैतान के साथ हैं इसलिए परमेश्वर उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकता लेकिन जो लोग परमेश्वर के न्याई के बारे में जानते हैं और यह जानते हैं कि पाप के लिए परमेश्वर का न्याई करेगा वे परमेश्वर से उससे दयापुर्ण प्रेम को मांगते हैं वे सारे पापों से बचना चाहते हैं सत्य की खोज करते हैं और प्रमेश्वर की और खड़े रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए यहां सत्य है कि येश्व मसी ने बप्तिस्मा लेने के द्वारा मनुष्य के सारे पापों को ले लिया, प्रत्यक पापी को इस पर विश्वास करने के द्वारा पापों की माफी को प्राप करना चाहिए, उस सुसमाचार के बच्छनों के द्वारा हम सब को अब समझना चाहिए कि हमारा सच्चा उद्धार क्या है और हमारे रिदे में ऐसा विश्वास होना चाहिए जो वास्तों में इस सुसमाचार पर विश्वास करता है जो लोग अपने रिदे में इस सत्य पर विश्वास करते हैं उन्होंने चाहे कितने भी भाव क्यों ना कियो हो, लेकिन वे सब लोग विश्वास से, अपने सारे विश्वास से सुध होंगे और पापों की सच्ची माफी और अनन्त जीवन को प्राप्त करेंगे. क्या आप इस सुसमाचार पर विश्वास करना चाहते हैं जिसने आपके रिदय की सारे पापों को अद्रश्य किया है? तरह हर दिन विश्वास के दौरा, परमेशवर को बलिदान का अरपन देने के दौरा अपना जीवन जीते हैं। लेकिन यह विश्वास का जीवन नहीं है जो आप जीना चाहते हैं। क्या आप जब चाहे तब प्रायशुक की प्रात्ना दे इसलिए येशु मसी ने आपके पापों को सुद्ध करने के लिए कुरूस पर लहू बहाया था। ऐसा नहीं हो सकता। सत्य यह है कि आपको यह विश्वास करने के द्वारा एक ही बार में हमेशा के लिए अपने पापों को साफ करना चाहिए कि येशु मसी के बप्तिस्मा और लहू बहाने का सामर्थिय हमेशा के लिए हैं। जो लोग हर दिन पश्चतात के प्राप्तना चड़ाने के द्वारा खुझ से अपने पापों को साफ करने की कोशिस करते हैं, वे पापों की अनंत माफी को प्राप्त नहीं कर सकते, ना ही उनके पास ऐसा विश्वास होता है, जो उन्हें सच्चा उद्धार प्राप्त करन पापों की माफी पाने के लिए उन्हें वास्तों में ऐसा बलिदान चड़ाना चाहिए, जो उनके पापों को विश्वास से येश्व के सरीर पर पारित करें, हमारे पास प्राप्त की प्राप्तना करने वाला विश्वास नहीं होना चाहिए, लेकिन ऐसा विश्वास होना चाहिए जो तंबू के परदे बनाने के लिए इस्तिमाल हुए नीले, बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में प्रगट हुए पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास करता है। पर विश्वास करने के द्वारा हमारे पाप उसके उपर डालने चाहिए। और इस विश्वास के द्वारा जो येश्व के बप्तिसमा और उसके लहु बहाने दोनों पर विश्वास करता है। येश्व को अपनी और आते देखकर कहा देखो येश्व का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है। येश्व को बप्तिसमा देने वाले ने येश्व को बप्तिसमा देने के दूसरे दिन दी थी। जब येश्व को अपनी और आते देखा तब उसने कहा देखो वह जो आ रहा है। उसने येश्व को बप्तिसमा देने वाले के आसपास खड़े हुए लोगों में सोरगुल हो गया। योहनणा ने चिला कर कहा, देखो येश्व का मेमना है। येश्व का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है। क्योंकि योहनणा बप्तिसमा देने वाले ने येश्व मसी को बप्तिसमा दिया था और जगत के पापों को उसके उपर पारिक किया था इसलिए यहन्ना खुद व्यक्तिगत तोर पर गवाही दे पाया क्योंकि यहन्ना ने येशु को बप्तिस्मा देने के द्वारा उच्छी त्रिती से हमारे सारे पाप उसके उपर पारिक किये थे इसलिए येशु मसी पर्मेश्वर का निर्दोस बलिदान बना जिसने पिता पर्मेश्वर की इच्छा के अनुसार हमारे सारे पापों को खुद पर उठाया पुराने नियम में पर्मेश्वर को बलिदान अरपन करने के द्वारा पापों की माफ ही प्राप्त की जाती थी लेकिन नए नियम में केवल येशु के बप्तिस्मा और कुरूस पर बहाय उसके लहू पर विश्वास करने के द्वारा ही हमारे पापों की माफी मिलती थी क्योंकि परमेश्वर बेल, मेडे और बक्रियों को बलिदान के अरपन के रुक में इजरायल के लोगों के पापों को मिटाने के लिए लेते थे अंगनित पसो को मार दिया जाया और उसका लहू बहाया गया उनके टुकड़े किये गए और होंबली की वेदी पर जलाया गया अंगिनत बली पसो को उनके मालिक के पापों की वज़े से मार दिया जाता था लेकिन नयनियन के युग में येशु ने ऐसे बलिदान को अरपन नहीं किया लेकिन उसने खुद की दे को हमारे लिए अरपन किया क्योंकि परमेश्वर का मेमना येशु इस पुर्थी पर आया अपने बप्तिसमा के द्वारा जगत के सारे पापों को खुद की दे पर उठाया और कुरुस पर अपना लहू भाया इसलिए उसने उन लोगों को अपने पापों से उध्धार पाने के लिए योग्य बनाया जो इस सत्य पर विश्वास करते थे पानी लहू और आत्मा से ये शुआया था उससे हमारे पापों का हमेशा के लिए अंध हुआ परमिश्वर आपको और मुझे उध्धार के इस सत्य पर विश्वास करने के लिए आग्या दे रहा है वो हमसे कहता है मैंने तुमारे सारे पापों को मिटाया है क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ मैंने तुम्हे इस प्रकार बचाया है इसलिए विश्वास करे मैंने मेरे पुत्र को आप के लिए बलिदान के अरपन के रुप में देकर आपके सारे पापों को मिटाया है मैंने मेरे पुत्र को इस पुत्वी पर 33 साल जीवन जीने दिया मैंने उसे बप्तिस्मा दिलवाया मैंने आपके खातिर कुरूस पर उसका लहू बहाने दिया और यहाँ सब करने के द्वारा मैंने आपको आपके सारे पाप और धंडे से छुड़ाया है अब इस सत्य पर विश्वास करने के द्वारा आप मेरी निज संतान बन सकते हैं जिसे मैं प्रेम करू और जिने में अपनी बाहों में भर सको अपने रिदे में इस सत्य को जाने और विश्वास करें जो लोग येश्व ने लिये हुए बप्तिस्मा और उसके बहाय हुए लहू पर विश्वास करते हैं वे ना केवल अपने सारे पापों से बच जाएंगे लेकिन वे लोग परमेश्वर की निज संतान बनने का अधिकार भी प्राप्त करेंगे क्या येश्व ने जगत के सारे पापों को मिटाया आईए हम इबरानियों अधियाए 10 वचन 14 से 18 की और वढ़ते हैं क्योंकि उसने एक ही चड़ावे के द्वारा उन्हें जो पवित्र किये जाते हैं सरवदा के लिए सिद्ध कर दिया है और पवित्र आत्मा भी हमें यही गवाई देता है क्योंकि उसने पहले कहा था प्रभु कहता है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उनसे बांदूंगा वहाँ यहा है कि मैं अपने नियमों को उनके रिदे पर लिखूंगा और मैं उनके विवेक में डालूँगा फिर वहाँ यह कैता है मैं उनके पापों को और उनके अधर्म के कामों को फिर कभी स्मरण न करूँगा और जब इनकी ख्षमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा पवित्र सास्तर का यह भाग इसे स्पष्ट करता है जब इनकी ख्षमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा इस आसिशी समाचार को सुनने हमारे सारे पाप येशु के लिए येशु ने ले लिए हुए बक्तिस्मा के द्वारा उसके उपर पारित किये गए है केवल आपने और मैंने किये हुए हमारे जीवन भर के पाप ही येशु पर पारित नहीं हुए लेकिन पूरी मनुष्य जाती के सारे पाप उसके उपर पारित हुए है परमेशुर की धार्मिक्ता को परिपून करने के लिए येशुर ने हाथ रखने की वीदी के साथ पानी में मतिस्मा लिया और इस प्रकार उसने सारे पापों को अपने उपर पारित होने के लिए अनुमती दी इस प्रकार हमारे सारे पापों को उठा कर वहां कुरूस पर चड़ा और मनुष्य जाती के सारे पापों के दंड को सहा और इस प्रकार जो लोग इस सत्य पर विश्वास करते हैं वे अब अपने सारे न्याई से चुटकारा पा चुके हैं जिस प्रकार महायाजक ने बली पसु के सिर पर हात रखने के द्वारा इसरायल के लोगों के पापों को उसके उपर पारिक किया था। उसी तरह युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले ने येशु को बप्तिस्मा देने के द्वारा हमारे पाप उसके उपर पारिक किये। और बदले में येशु ने उन पापों को उठाया और कुरूस पर चड़ा, और इस प्रकार जो कोई भी उस पर विश्वास करता है, उन्हें उनके पापों से बचाया, इसलिए जो कोई भी इस स्वर्गिय सत्य पर विश्वास करते हैं, वे परमेश्वर की नीज संतान बनने का अधिकार प्राप कर सकते हैं, रोमियो अध्याईदस वचंदस कहता है, क्योंकि धार्मिक्ता के लिए मन से विश्वास किया जाता है, और उध्धार के लिए मूँ से अंगिकार किया जाता है, आप मेंसे प्रत्यक्रति के लिए परमेश्वर की धार्मिक्ता पर और अपने मूँ से अंगिकार करने के द्वारा बचाये गए हैं, कि येशु का बक्तिस्मा और लहू बहाना, परमेश्वर की धार्मिक्ता, उधार का सत्यत, और पापों की माफी के सुसमाचार को परिपूर्णा करता है। आपके सारे पाप शुद्ध नहीं हो सकते। अनन्त तक रहेगा। और हम मेंसे जो लोग इस पर विश्वास करते हैं, वे अब पाप रही थे। इसलिए परमेश्वर को हमारे पापों को स्मरन करने की जरूरत नहीं है। परमेश्वर की धार्मिक्ता का मतलब है उसका न्याए। पिता मर्ग परमेश्वर का न्याए दर्शाता है कि वह पवित्र है और जो लोग पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास करते हैं, वे भी पवित्र और पाप रही थे। आरम से परमेश्वर ने हमें इतना प्रेम किया कि वह हमें अपनी नीज संतान बनाना चाहते थे। लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह हमें अपनी संतान बनाने की कितनी इच्छा रखते हैं, वह हमारे पापों की वज़े से ऐसा नहीं कर सकता। इसलिए पीता बलिदान उनके पापों को शुद्ध करता क्योंकि यहां उसके असल उधार का आदी रूप था हमारा खुद का बलिदान का अरपन बनने हमारी जगत दंड सहने और खुद की दे से अनंत पाप बली अरपन करने के लिए येशुने बप्तिस्मा लेने में कोई संकुछ नहीं क किया और इस पाप बली के अरपन के द्वारा परमेश्वर ने सच्चे विश्वास्यों को अपने पापों को साफ करने और परमेश्वर की संतान बनने के लिए रास्ता बनाया अब जो लोग सत्य के इस सूसमाचार पर विश्वास करते हैं वे परमेश्वर के सामने अपने सारे पापों से सुद्ध हुए हैं क्योंकि येश्व ने पहले ही बप्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के पापों को साफ किया है इसलिए यदि हम इस येश्व पर विश्वास करते हैं जिसने दंड सहने के द्वारा मनुश्र जाती के पापों को साफ किया है इसलिए हमें हमारे पापों के लिए कोई भी बलिदान अरपन करने की जरुरत नहीं है भाई और बहनों क्या हमें अभी भी हमारे पाप के लिए बलिदान अरपन करने की जरुरत है नहीं, बिल्कुल नहीं क्या आपको पता है कि क्यों येशु मसिख को कुरूस पर चड़ाया गया जबकि वो पाप रहीत और शुद्ध था हलाकि येश्यो को कुरूस पर चड़ाया गया लेकिन उसने कुछ भी गलत नहीं किया था क्योंकि येश्यो ने यर्दन नदी में बक्तिस्मा लेने के द्वारा मनुश्य जाती के सारे पापों को स्विकार किया था इसलिए उसे हमारी जगा मरना पड़ा उसे कुरूस पर मरना पड़ा उसका कारण यह है कि उसने पहले ही बक्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के पापों को स्विकार कर लिया था और वह सारी धार्मिक्ता को पूरा करने के लिए तयार था जब परमेश्वर के पुत्र ने इस रिती से सारी धार्विक्ता को पूरा करने के लिए बप्तिस्मा लिया तो फिर हम कैसे उसका धन्यवाद नहीं कर सकते क्योंकि येश्व ने हमारे सारे पापो को खुट के उपर उठाया इसलिए जिस प्रकार भेड कुतरने वाले के सामने खड़ी होती है उसी प्रकार येश्व ने कुरूस की पीडा को सहा हम सब को उसके बप्तिस्मा और कुरूस को हमेशा के लिए याद रखना चाहिए क्योंकि यदि वो कुरूस पर नहीं चड़ता और दंड नहीं सैता तो फिर हमें निश्चित रुप से दंड सैना परता हमारे प्रभू ने न केवल हमारे पापो को उठाया है लेकिन उसने हमारे पापो के सारे दंड को भी सहा है अलग तरीके से देखे तो उद्धार करता येशु कुद जिसने हमारे सारे पापों को ले लिया वो हमारा पाप बली बना और कुरूस के सारे दंड को सहा किवल हमें पापों से बचाने के लिए और परमेशुर की इच्छा को परिपूर्ण करने के लिए इसलिए बाइबल इ इब्रानियों की पुस्तक अध्याई 10 वचन 17 से 19 में कहती है मैं उनके पापों को और उनके अधर्मों को फिर कभी स्मरण न करूँगा और जब इनकी शमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा परमेशुर के समिप जाए इसलिए हे भाईयो जब हमें येशु के लहु के द्वारा उस नए और जीवते मार्ग से पवित्र स्थान में प्रवेश करने का हियाव हो गया है क्या अब आप समझते हैं कि क्यों येशु को कुरूस पर चड़ाया गया हमें केवल येशु के कुरूस पर के लहु पर ही विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन हमे निश्टित तोर से यहाँ जानना चाहते हैं कि कहां और कैसे हमारे पाप साफ हुए तो हमें यहाँ समझना और विश्वास करना चाहिए कि क्योंकि येशु ने जब यहुन ना बप्तिस्मा देने वाले से यर्दन नदी में बप्तिस्मा लिया तब हमारे पापों को येश जो कहा, वहाँ पानी और आत्मा के सूसमाचार का सत्य है, जिसके बारे में बाइबल विस्तार पुर्वत बताती है, और यहाँ सत्य उध्धार है, जिसे पृत्वी की रचना से पहले आयोजित किया गया था, और यहाँ उध्धार तंबू के द्वार को बनाने के लिए इस् मसीही किताबों के द्वारा जगद भर में प्रसार हो रही है, फिर भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पानी और आत्मा के सूसमाचार से अंजान होते हुए भी येशु पर विश्वास करने का दावा करते हैं, मैं ऐसे लोगों को मुर्क कहता हूँ, क्योंकि पानी और आत् मुख्य सत्य है, जो हमें येशु मसी के द्वारा परिपून बलिदान की प्रथा के बारे में बताता है, तंबू में प्रगठ हुए उध्धार की परचाई का वास्तविक तत्वा, अब आपकी बारी है, यदि आपने इस सत्य को जाने बीना ही विश्वास किया है, तो वह नीले बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में भी प्रगठ हुआ है, इसी वाइदे को परिपून करने के लिए और आपको और मुझे वास्तों में हमारे पापों से बचानी के लिए, येशु ने बप्तिस मालिया, कुरूस पर मरा, मृत्यु से फिर जीवित हुआ और अब परमेश्वर के दाहिनी और बैठा हुआ है, क्या आप अभी भी सत्य को जाने बिना ही खुद के अनुभव या भावनाओं से येशु पर विश्वास करने की कोशिस करते हैं, इस दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, लेकिन अब उन्हें गलत विश्वास से मुढ़ना चाहिए और अपने पूरे मन से तंबू के द्वार में प्रगट हुए नीले बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में प्रगट हुए छीपे पानी और आतमा के सुसमाचार के सत्य पर विश्वास करना चाहिए, इबरा अपने सरीर में से होकर हमारे लिए अभिशे किया है। जब येश्व मसी ने बप्तिस्मा लेने के द्वारा जगत के पापों को उठाया, कुरूस पर चड़ा, तब मंदिर का परदा दो भागों में पढ़ गया, और येश्व के बप्तिस्मा और कुरूस पर बहाय हुए उसके लहु के द्वारा मनुश्य जाती के पाप साफ हो गए। कार्य पूर्ण किया, तब स्वर्ग के दर्वाजे खुल गए। मंदिर का परदा उपर से नीचे तक दो भागों में फट गया, उसका मतलब है कि पाप की सारी दिवारे तोड़ दी गई। यहां दिखाता है कि परमेश्वर येश्व मसी के द्वारा इन दिवारों को परमेश्वर मंदिर के फटे हुए परदे से यहां प्रगट करना चाहते हैं कि नीले बेंजनी और लाल कपडे और बटी हुई सनी के कपडे में दिखाई गई येश्व की सेवकाई के द्वारा मनुष्य जाती के उध्धार को परिपूर किया गया, क्योंकि परमेश्वर क परमेश्वर के द्वारा हमें वाइदा किया हुआ अनंत प्रायश्वर परिपूर्ण हुआ, इसलिए नीले बेंजनी और लाल कपडे और बटी हुई सनी के कपडे से गुना परम पवित्रस्थान का परदा उपर से नीचे तक दो भागों में फट गया, मनुष्य के हाथो के द्वारा नहीं, लेकिन खुद परमेश्वर के हाथों से, यहां प्रगट करता है कि मनुष्य जाती के लिए अनंत बलिदान का अरपन बने येश्व मसी ने उन लोगों को संपुन रिती से बचाया है, जो पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास करते हैं, पिता आप इस सत्य पर विश्वास करते हैं या नहीं, जिस प्रकार परमेश्वर ने आप से प्रेम किया, उसी प्रकार परमेश्वर का पुत्र येश्व मसी भी आप से प्रेम करता है, और उसने योहन ना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने और कुरूस पर चड़न पानी और आत्म के सूसमाचार पर विश्वास करने के द्वारा हमारे व्यक्तिगत पाप भी दूर कर दिये हैं, क्योंकि हमारे सारे पाप और दोस्त पहले ही येश्यू के बक्तिस्मा और कुरुस पर उसके लहू के द्वारा साफ हो गए हैं। पाइबल निरंतर पापों को साफ करने के बारे में कहती है। पितल की हौदी में साफ करता था, उसी प्रकार हमें भी हर दिन यहाद रखने और विश्वास करने के द्वारा हमारे पाप को साफ करना चाहिए, कि हमारे पाप पहले ही येश्यू के बक्तिस्मा के साथ साफ हो गए हैं। क्योंकि जब हम इस दुनिया में जीवन जीते हैं, तब यहाद समय है जब हम इसकी मलिंता को देखते हैं। हमारे सारे पाप, फिर चाहे वो हमारी देह, रिदय या विचारों से किये वे हो, वे सब जगत के पापों में सम्मिलित है। हम किस विश्वास के द्वारा जगत के यह सारे पाप साथ कर सकते हैं। हम उसे केवल येशु ने लिये हुए बप्तिस्मा पर विश्वास करने के द्वारा ही साथ कर सकते हैं। जो लोग येशु के बप्तिस्मा पर विश्वास करने के द्वारा सुद्ध हुए हैं, उन्हें अपने रिदय को सुद्ध रखना है, और जब कभी वे पाप करते हैं, तब उन्हें फिर से विश्वास के द्वारा साफ करना है। जो लोग हर दिन येशु के बप्तिस्मा को याद रखते हैं और विश्वास से अपने कार्य को साफ करते हैं, वे आशिशित हैं. क्योंकि योहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने के द्वारा हमारे सारे पाप येशु पर पारित किये हुए थे. इसलिए हर दिन इस सत्य पर मनन करने और इस पर विश्वास करने के द्वारा हम संपूर्ण रिती से हमारे पापों से चुटकारा पा सकते हैं. आपको पानी और आत्मा के सुसमाचार पर विश्वास करना चाहिए, ताकि जब येशु ने योहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया, तब आपके पाप हमेशा उसके उपर पारित किये जाए. इस सुसमचार पर विश्वास करने के द्वारा आपके पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि सर्वसामर्थी परमेश्वने जगत की सुरुष्टी पुराने नियन के यूग से पहले ही इसके योजना बनाई थी येश्वने यर्दन नदी में बप्तिस्मा लेने के द्वारा आपके सारे पापों का स्विकार किया था और कुरूस पर जाके सारे पापों के दंड को सहा था इस सत्य ने आपको परमेश्वर की धार्मिक्ता और आपके उध्धार को प्राप्त करने के लिए योग्य बनाया है इस सत्य ने आपको यह समझने के लिए योग्य बनाया है कि राजाओ के राजा येशु ने हमेशा के लिए आपको पाप से बचाया है और येशु के वक्तिस्मा के सुद्ध पानी को आपके रिदे पर छिड़का गया है ताकि आपकी दे और विवेक, शुद्ध और संपूर्ण रिती से साफ हो यहां येशु के वक्तिस्मा का सुद्ध पानी, पानी और आत्मा के सुसमाचार को दर्शाता है पानी और आत्मा का सूसमाचार आपके जीवन के अपरी हार्य वचन है और जब आप विश्वास करते हैं तब यह और भी ज्यादा चमकता है अपनी सारवजनिक सेवकाई के तिन सालों के दोरान येश्व ने मनुस्य जाति को पापों से बचाने के लिए सबसे पहला कारिय बप्तिस्मा लेने का किया था दूसरे सब्दों में येश्व मसी ने हमारे सारे पापों को उठाया था और ऐसा करने के लिए उसे युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले के पास जाना पड़ा और उसे बप्तिस्मा लिया। इसलिए चारो सू समाचार अपने आरंब में ही इस घटना को दिखाते हैं। क्या आप इस पर विश्वास करते हैं? वास्तों में आप और मैं हम सब हमारे पापों के लिए मरने वाले थे। लेकिन क्या हुआ? हमारा प्रभु इस पूर्थवी पर आया, युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले के द्वारा, बप्तिस्मा लेने के द्वारा, हमारे पापों को उठाया, परवेश्वर का मेमना बना, जगत के सारे पापों को कुरुस तक लेकर गया, हमारे पापों की वज कुरूस पर अपनी आखरी सांस ले रहा था। येश्व ने जो भी कहा और किया वह सत्या है। येश्व हमें बचाने के लिए हमारा पाप बली बना और तीन दिनों में बृत्यू से जीवित हुआ। और बृत्यू से जीवित होने के बाद उसने 40 दिनों तक अपने पुनरु बन कराया लेकिन जब वह दूसरी बर आएगा तब वह न्यायदिस बन करायेगा और जिन्होंने विश्वास नहीं किया उन सबका न्याय करेगा। अब आपको समझना चाहिए कि येश्व मसी न्यायदिस के रुप में इस कृत्वी पर आएगा और जिन्होंने उसकी 33 साल क सिवकाई की दौरान परिप्रून की ये पानी लहू और आत्मा के उद्धार पर विश्वास किया है। उन्हें परमेश्वर की संतान के रुप में स्विकार करेगा और स्वर्ग के अनंत राज्यों में जीवन जीने के योग्य बनाएगा। और उन लोगों पर अपना न्य के इस सत्य पर विश्वास करना चाहिए। और आपको समझना चाहिए जिस प्रकार परमेश्वर ने तंबू की बली प्रथा के द्वारा वाइदा किया था, उसी प्रकार येश्वर इस कृत्थी पर आया, हात रखने की वीदी के रुप में बप्तिस्मा लिया, कुरूस प मोड़ दिया है, और वे दूसरे मसीहा का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन इसराइलियों को यह समझना है, कि वे येश्व को छोड़ दूसरे मसीहा का चाहिए जितना भी इंतजार करें, लेकिन येश्व मसी को छोड़ दूसरा कोई और मसीहा नहीं है, इस प्रुत्वी पर य योगों को येशु मसीहा को परमेश्वर के पुत्र के रुप में विस्वास न करने के लिए उनके पापों का पस्तावा करना चाहिए और उन्हें विश्वास करना चाहे कि येश्व मसीह उनका उद्धार करता है और इसे अपरी हार ये सत्य के रुप में स्विकार करना चाहिए एक और बार यह विश्वास करने के द्वारा येश्व मसीही आने वाला उद्धार करता है इसराइल देश को परमेश्वर का सच्चा, आत्मी और चुना हुआ देश बनना चाहिए अब भी इसराइल के लोग तेजस्वी समर्थ और सामर्थी मसीहा का इंतजार कर रहे हैं जो उन्हें इस जगत के दर्द और कस्टों से बचाएगा लेकिन येश्व पहले ही मनुष्य की देह में मसीहा के रुप में इस पुथ्वी पर आ गया है और उसने उन्हें बचाया है जो लोग अपने पापों के लिए आग से न्याई प्राप्त करने वाले थे इसलिए उन्हें इस सत्यों को समझना चाहिए और इस पर विश्वास करना चाहिए उनकी आत्माओं के लिए येश्व खुद पूराने नियम के वाईदे के हुए बलीदान के रूप में इस पुथ्वी पर आया उन्हें उनके सारे पापों से बचाया और उन्हें परमेश्वर की नीज संतान बनाया येश्व मसी जो धार करता के रूप में आया था उसने हम सब को पानी और आत्मा के सुसमाचार के द्वारा बचाया नीले, बेंजनी और लाल कपड़े और बटी हुई सनी के कपड़े में प्रगट हुए सत्य में और वहां हम मेंसे जो विश्वास करता है उन्हें उसके साथ हजार साल के राज्य में राज करने के योग्य बनाएगा इसके बाद वह उन्हें परमेश्वर के अनंत राज्य में हिस्सा लेने और हमेशा के लिए परमेश्वर के साथ आनंद और खुसी से रहने के लिए योग्य बनाएगा इसलिए जब हम इस पूर्थवी पर है तबी हम सब को अपने पूरे रिदे से पानी और आत्मा के सूसमाचार पर विश्वास करना चाहिए और परमेश्वर की नीज संतान बनना चाहिए जो लोग इस सुसमाचार के सत्यों पर विश्वास करते हैं केवल वे ही परमेशुर के पाप रही संतान बन सकते हैं और आने वाली दुनिया में जो आशिशे उनका इंतिजार कर रही है उनको प्राप्त करेंगे हाललुया हमें स्वर्गिय आसिस देने के लिए मैं अपने विश्वास के साथ प्रभु का धन्यवाद करता हूँ हमारे प्रभु ने वाइदा किया है कि वह जल्द ही वापिस आएगा जल्द ही आईए प्रभु